सो हे गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Array Concatenation के बारे में। बेसिकली हम arrays को कैसे कॉन्कैटिनेट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो मैंने कुछ काम पहले से करके रखा है। मैंने यहाँ पे numpy नाम के इस मॉड्यूल को np alias के थ्रू इंपोर्ट करा के रखा है, इंपोर्ट numpy as np। एक array बनाया है जो कि हमारा एक मैट्रिक्स है फाइव बाई थ्री का, और इस मैट्रिक्स का मैंने कुछ पार्ट कट करके दो वेरिएबल्स में स्टोर करा दिया है। लाइक array डॉट स्टार्ट में मैंने शुरू की दो रोज स्टोर करा दिए हैं और array डॉट एंड में मैंने बाद की दो रोज we can say store करा दी है। अगर आपको नहीं पता कि ये इंडेक्सिंग कैसे करते हैं तो लास्ट वीडियो मैंने बनाया है, उसके अंदर मैंने Array Indexing बताई है कंप्लीट, आप जाके उसको चेकआउट कर सकते हैं। उसका वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम लोग बात करते हैं कि कैसे हम लोग array को कॉन्कैटिनेट कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे दो अपनी इंडिपेंडेंट arrays हैं, like like array underscore start ये एक array है, array अंडरस्कोर एंड ये एक array है, और अगर मैं इनको कॉन्कैटिनेट करूं तो मैं कैसे कर सकता हूं। तो देखो मैं यहाँ पे कॉन्कैटिनेट इनको कैसे कर सकता हूं। मेरे को एक यहाँ पे एनपी डॉट, अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली यानी अगर मैं इसको column wise we can say concatenate करना चाहता हूं तो मेरे को np डॉट एच स्टैक लगाना पड़ेगा। अगर मेरे को इसको रो वाइज कॉन्कैटिनेट करना है तो मेरे को np dot v stack use करना पड़ेगा। ये मेरे we can say functions हैं यहाँ पे array को कॉन्कैटिनेट करने के लिए। और फिर मैं आपको एक तीसरा फंक्शन बताऊंगा जो आपको काफी ईजी बना देगा चीजों को एक्सेस कर पाना। देखो एक्चुअल में वी स्टैक का मतलब क्या है, वर्टिकल स्टैक। वी स्टैक हम लोग रोज के यूज करते हैं और एच स्टैक हम लोग कॉलम के लिए यूज करते हैं। मैं आपको बता दूंगा अभी क्यों हम ऐसी बात कर रहे हैं। तो हम लोग पहले np डॉट एच स्टैक करते हैं और इसके अंदर हम लोग किन दो arrays को कॉन्कैटिनेट करना चाहते हैं वो पास करते हैं। तो मैं A R R underscore start, एक second, underscore start comma A R R underscore end, इनको कॉन्कैटिनेट करना चाहता हूँ। तो मैं जैसे ही एंटर हिट करूंगा तो इसने मेरे को एक एरर शो किया है जो कि मेरी एक मिस्टेक है। मैंने यहाँ पे गलती से ये राउंड ब्रेसेस मिस कर दिए थे। एक टपल पास करना होता है हमें इसके अंदर, क्योंकि टपल के थ्रू ही सारी चीजें चलती हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको अब शिफ्ट एंटर करता हूँ तो देखो इन्होंने कॉन्कैटिनेट करके मेरे को दे दिया टेन ट्वेंटी थर्टी और सीधा इसके बाद हंड्रेड, हंड्रेड टेन, हंड्रेड ट्वेंटी। तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे दो कॉलम वाइज कॉन्कैटिनेशन हुआ है। यानी कि देखो ये एक रो था और ये अगला रो था, ये दोनों अब अपने इंडिविजुअल कॉलम्स बन चुके हैं। आप अगर इसको देखो तो ये एक कॉलम है और ये एक कॉलम है। देखो एक्चुअल में ऐसा नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अच्छा इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। देखो हम लोगों ने यहाँ पे इस पर्टिकुलर रो में ये row as a column add हुई है, आपने देखा? ये चीज आपको समझ में आई? अगर आपको नहीं समझ आई तो मैं जब आपको यहाँ पे वी स्टैक यूज करके दिखाऊंगा तो आपको ज्यादा थोड़ा बेटर समझ आएगा। तो देखो यहाँ पे ये कॉलम वाइज ऐड हुए हैं, ठीक है। अच्छा अगर मैं यहाँ पे वी स्टैक कर दूं, np डॉट वी स्टैक, और यहाँ पे मैं A R R underscore start comma A R R underscore end ये यहाँ पे पुट करता हूँ और शिफ्ट एंटर करता हूँ, तो देखो ये यहाँ पे row wise we can say add हुआ है, ये रो, फिर एक ये रो, फिर एक ये रो, फिर एक ये रो, तो इस तरीके से यहाँ पे अपेंड हुआ है हमारा। मतलब ये हमारे दो we can say column में गए थे एच स्टैक में, यानी हॉरिजॉन्टल स्टैक में हमारा जो कॉन्केटिनेशन होता है वो कॉलम में होता है और वर्टिकल स्टैक में हमारा कॉन्केटिनेशन जो होता है वो रोज में होता है, ठीक है। अच्छा, इसको करने का एक और तरीका है, वो काफी सिंपल और मेरे ख्याल से मोस्ट ऑफ द यूजर, आप में से 99% यूजर उसी तरीके को प्रेफर करोगे, जो कि है हमारा np dot concatenate। और यहाँ पे हम लोग इसको, इसके अंदर हम लोग पास करते हैं अपने वो दो we can say arrays जिनको हमें कॉन्केटिनेट करता है। मैं यहाँ से डायरेक्ट इसको कॉपी कर लेता हूँ, जिससे बाद में मेरे को बार बार अब लिखने का मेहनत ना करना पड़े। तो मैंने अपने जो we can say arrays हैं इनको पेस्ट कर दिया है। अच्छा, इसमें मैंने ये नहीं बताया, अच्छा देखो यहाँ पे वी स्टैक था तो मतलब मेरे को साफ पता चल रहा था रो वाइज जाएगा, एच स्टैक में मेरे को साफ पता चल रहा था कॉलम वाइज जाएगा, लेकिन यहाँ पे मैंने नहीं बताया कि मेरे को कैसे चाहिए। तो मेरे को यहाँ पे ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे एक्सिस मेंशन करूंगा। देखो जीरो एक्सिस जो होता है वो यूज होता है रोज के लिए और वन एक्सिस जो होता है वो यूज होता है कॉलम्स के लिए। तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूं एक कोमा लगा के axis equals to zero, axis equals to zero, तो ये मेरा रो वाइज ऐड कर देगा। चलो मैं इसको करके देखता हूँ, शिफ्ट एंटर प्रेस करते हैं तो देखो ये रो वाइज ऐड हो गया, ठीक है, रो वाइज यहाँ पे था और सेम आउटपुट यहाँ पे मिल रहा है। अच्छा, अगर मैं इसी में एक्सिस इक्वल्स टू वन कर दूं, यहाँ पे एक्सिस इक्वल्स टू वन, तो देखो ये मेरा कॉलम वाइज ऐड हो गया। तो इस तरीके से हम लोग इजीली कॉन्केटिनेट कर सकते हैं दो स्ट्रिंग्स को। आई होप सो आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching the video, stay tuned.